हम आपके लिए ओनलाइन टेशन शुरू कर रहे हैं इसमें क्लास्टर मैट्स के सारे चैप्टर्स टे लिए अप्लोड करेंगे रेगुलर अप्डेट्स के लिए हमारे चानल के सब्स्राइट करके नोटिफिकेशन बल बटन दबाएं और हर वीडियो के आण में आपके लिए कुछ कोश्चन होंगे जिनका कमेट में रिप्लाइ जरू करें तो आई यह स्टाट करते हैं आज के क्लास NCRT के एक्सेस 10.1 सो यह इसका कोशिन नमबर 3 है देखिए यहां हम एक सर्कल दिया गया है विच सेंटर है ओ और यहां PQ इसका टेंजन है और यह इंटरसेक्ट कर रहा है पॉंट पीपर सो यहां पॉंट पी जो हो जाता है यहां पॉंट अफ कंटक्त है नाँ तू इस पॉंट अफ कंटक्त एक रिडियस द्रॉ किया गया है O P सो यहां रिडियस की लेंग्थ दी गई है O P is equals to 5 cm also center of the circle O से यहां जो इस लाइन पर पॉंट क्यू है उसको जॉंट किया गया है इसकी लेंग्थ दी गई है O Q की this is 12 cm now here we have to find the length of P Q अब देखे हमें पता है कि टेंजन से यह पॉंट अफ कंट्राक्ट के त्रू यह हमें एक रेडियस द्रॉ करते है तो यह रेडियस और यह टेंजन जो होगा यह पर्पेंडिकुलर टू एच अधर होगा that is here O P is perpendicular to P Q एयुआ देखे एक अंगल propag id ओ डीकुलर यह हम जानते है यह 90ो डिग penti डीगर्ई का राती डीगेos का एयुए यह पॉण Grshev defining these using prбы कि यह बहुने त्रृइंजन दुसक्ता आगल ऑ पक यह एक और्रेट डीग्रेस का कि कि hypotenuse squared is equals to perpendicular squared plus base squared यह हम जानता है so यहां हम देख सकते हैं जो hypotenuse है this is OQ so हम लिख सकते है OQ squared is equals to यहां perpendicular है OP so this is OP squared plus base squared that is here PQ base है so PQ squared हम लिख सकते हैं अब आएए इनके values हम यहां substitute कर देते हैं OQ and this is 12 centimeters is given so इसको 12 squared लिख देते हैं which is equals to OP इसकी measurement हमें दी गई है this is 5 centimeters so this is 5 squared में लिख देती हूं plus PQ हमें इसे value पता नहीं हमें इसको find करना है so now PQ squared में इसको as it is लिख लिया now इसको मैं arrange कर सकती हूं so I can write this as PQ squared is equals to 12 squared minus 5 squared हो जाता है देखे transpose कर देती हूं तो यह minus 5 squared हो जाता है so this is equals to 12 squared का मतलब हो जाता है 144 and 5 squared means 25 so this is equals to 190 now यदि मैं square root लेती हूं both sides taking square root on both sides so देखे यदि हम both sides square root लेते है इस तरीके से तो यह क्या हो जाता है so I can write this as therefore देखे बहार square root है और अंदर square है so इसको मैं simply PQ लेख सकती हूं which is equals to अब देखे इसको मैं further break नहीं कर सकती so इसको मैं directly लिख देती हूं root under 119 और यहां units जो है यह है centimeters so हमने find कर लिया PQ कितना है यहां PQ is equals to root under 119 cm so हमारा जो option D है यह यहां correct answer आयाद देखते है आज के सवाल आप जल्दी से comment में के reply करें मुरवर हमारे चानल के subscribe करके notification bell बटन दबाए so that आपको हमारे वीडियो के updates बंदर है so आज के लिए यही तख see you in the next class thank you